धूम्रपान पड़ेगा महंगा।
तो hello guys, welcome to my YouTube channel KPR Tech, the creation is here. तो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप साइड मेन्यू बार कैसे बना सकते हैं, वो भी एकदम सिंपल HTML और CSS को इस्तेमाल करके। साइड मेन्यू बार तो आपने देखा होगा, जैसे साइड में आइकॉन रहते हैं होम, सर्च, वेब, ग्लोबल, और उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको दूसरे वेब पेज पे पहुंचा देता है। तो उसी को हम साइड मेन्यू बार बोलते हैं। तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, तो हम पहले अपना कोड लगा लेते हैं। तो हमारा कोड है ये, हमारा HTML head title star bar menu, link हमने SSC style CSS को लिंक किया है यहाँ पर, और यहाँ पर हमारा फॉन्ट कोड है ये, जो कि बूटस्ट्रैप CND से हमने लिया है। तो हम आगे करते हैं। तो अभी बॉडी में सब टैग्स को एक बार क्लोज कर दूं, फिर हम इसके बीच में लिखेंगे। ओके, तो अब यहाँ पर हम पहले लगाएंगे एक डिव क्लास, और उसका नेम होगा आइकॉन बार, आइकॉन बार। फिर हम लगाएंगे bracket a class, class name हमारा क्लास एक्टिव रहेगा क्योंकि हमारा वो होम का, इसलिए हम उसे एक्टिव रखेंगे। और फिर यहाँ पर हम क्लोज करेंगे, फिर लगाएंगे I class class fa fa home, class fa fa home. आप देख सकते हैं ये हमारा क्लास फा फा होम। और अब मैं इसे सेव करूंगा और ब्राउजर में दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा होम का मेन्यू है छोटा सा, आप देख सकते हो ब्लू कलर में होम मेन्यू। अब हम इसके नीचे और लगाएंगे, तो हम लगाएंगे class a class href, class a href, इसको क्लोज करेंगे यहाँ पर हम, फिर डालेंगे class I class is equal to name Fafa search search, और यहाँ पर क्लोज करेंगे। अब हम इसे कॉपी करेंगे और नीचे पेस्ट करेंगे। तो क्या अच्छी तरह पूरा कॉपी नहीं हुआ, एक बार फिर से पूरा कॉपी किया हमने और पेस्ट, 4 बार हम इसे पेस्ट करेंगे, 3 बार सॉरी। फिर हम ये सर्च को बदल देंगे नाम एनवलप, एनवलप, और इसे हम कर देंगे ग्लोबल, और इसे हम करेंगे ट्रैश। अब मैं इसे सेव करूंगा। अब मैं इसे ब्राउजर में दिखाता हूं, तो आप देख सकते हो होम, सर्च, एनवलप, ट्रैश। और हमारा होम ब्लू कलर में क्योंकि हमने इसका क्लास एक्टिव रखा है, इसी वजह से हमारा ब्लू कलर में। अब हम इसकी डिजाइनिंग करेंगे जो कि हम CSS से करेंगे। तो हम CSS में जाते हैं, फिर लगाएं डॉट, और यहाँ से हम आइकॉन बार कॉपी करेंगे क्योंकि हमारा क्लास है, और फिर से जाएंगे स्टाइल CSS में, फिर हम आइकॉन बार पेस्ट करेंगे। तो हमारी विड्थ होगी 40 पिक्सल, सॉरी 90 पिक्सल होगी हमारी विड्थ, 90 पिक्सल। बैकग्राउंड होगा उसका, बैकग्राउंड कलर डालेंगे #555, सेव। फिर हमारा अगला होगा Ctrl+V icon bar, icon bar में डॉट डिस्प्ले आइकॉन बार ए लगाएंगे कि हमारा ए बॉडी में है, हमारे आइकॉन्स उनका क्लास ए ए।
Display block, text align center, padding 30 pixel, colour white और फॉन्ट साइज हमारा होगा 30 पिक्सल। इसे सेव करता हूँ और ब्राउजर में देखता हूँ तो आप देख सकते हैं ये हमारा कैसे हो चुका है, home, search bar, envelope, trash. और यहाँ पर थोड़ा डिफरेंस आ चुका है तो हमें उसे ठीक करना होगा। तो हम आगे करते हैं। तो हम लगाएंगे dot icon v bar a hover। अब हम इसे hover देंगे, transform scale 1.5, background red. Save करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा ये ट्रांसफॉर्म स्केल, तो ये बहुत जल्दी हो रहा है, तो हम इसे स्लो करेंगे। तो हम यहाँ पर डालेंगे transition all 0.3 second, control plus save. तो आप देख सकते हैं अब ये धीरे हो रहा है साइड मेन्यू पर। और हम इसकी ट्रांसफॉर्म स्केल भी कम कर सकते हैं चाहे अंदर से। तो अगर हम इसे माइनस में कर देंगे ट्रांसफॉर्म स्केल तो ये हमारा हो जाएगा 0.5 लगा दूं अगर मैं, तो हमारी ट्रांसफॉर्म स्केल देखिए तो ये अंदर की तरफ जाएगा। देख सकते हैं आप कैसे। हम इसकी पैडिंग थोड़ी सी चेंज कर सकते हैं, 40 पिक्सल सेव। तो ये थोड़ा साइड में जा रहा है तो हम इसे फिर से कम कर देते हैं।
20% कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं ऐसे छोटा भी हो सकता है, और अगर हम इसकी पैडिंग चेंज करेंगे तो हम बड़ा भी कर सकते हैं। तो 30% में डाल देते हैं। तो देखिए आप, ये हमारा साइड मेन्यू बार। कुछ ज़्यादा नहीं किया इसमें, मैंने एकदम सिंपल HTML use किया है और सिंपल CSS। हमने खाली एक div class लगाया, active class a href and I class लगाया, और CSS में खाली डिस्प्ले ब्लॉक, टेक्स्ट रीजन और ट्रांसफॉर्म स्केल, जिसे हम I bar A hover बोलते हैं। तो इसमें बनाना कोई मुश्किल बात नहीं है, आप भी कर सकते हो। और अगर आपको एडवांस वीडियो देखनी है तो आप मेरी एडवांस वीडियो यूट्यूब पे जाके देख सकते हो। मेरे चैनल पे मैंने और एडवांस hover effect भी डाले, तो आप वो जाके देख सकते हो। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और अपने दोस्तों को भी बताना जरा यहाँ पर देखने आओ। KP ART TECH नाम का यूट्यूब चैनल है, आपके फ्रेंड का चैनल है। और किसको भी कुछ भी डाउट हो प्लीज मुझे कमेंट में बता देना। और अगर आपके पास भी कौन सा आइडिया है तो मुझे शेयर कर देना, मैं अगली बार वो अपने यूट्यूब चैनल में बताने की कोशिश करूंगा मेरी अगली वीडियो में। So thank you, bye bye, take care, love you, bye.